फरीदाबाद में बदमाशों के होसले बुलन बदमाशों ने महिला को अकेला पाकर घर में लूट की वार्दात को दिया अंजाम जिसको लेकर सेक्टर 30 क्राइम ब्रांच ने दो अरोपियों को गृफतार करने में सफलता हासिल किया बता दे चार दिसंबर को करीब 10 बजे दो नकाग फोश बदमाशों ने जबर्दस्ती घर में घुसके महिला अकेली थी अरोपियों ने अवैद पस्तोल चाको की नोख पर महिला वा दो बच्चों को मोद का भै दिखा कर घर में जिवैलरी और नगदी लेकर दोनों बच्चो और महिला को बातरूम में बंद कर दिया और टेलेवीजन की आवाज को फुल करके वहां से फरार हो गए कि एसीपी शाब आज प्रेस कॉंफेर्स बुलाईए क्या है पूरा मामला और किस विश्य पर प्लाई है देखिए आधणी एसीपी शाब भरीदावाद स्रीविकास रोडा तथा डिसीपी कराहिं मुकेश मिलोत्रा के दिशा निर्देशों को कारिये करते हुए अमारी क्राइम रांज तीस ने महिलाओं को घर में अकेला पाकर टकेती करने वाले एक गिरोगों को पकरने में कामियाभी हसिल की है इसके अंतरगत तिनाग चार दो दो जार तेईस को शाम को करीबन नो दस बजे सेक्टर पिच्पन एरिया में एक घर में अकेली महिला को दो नकापोस मदमास घर में गुषते हैं उनको पिष्टल और चाकू दिखाकर मोद का वैदिखाकर उनको धमगाते हैं और बातरों में बंद करके घर में रखी हुई जमेलरी पैसे लूट के ले जाते हैं इस गिरोगों को पकड़ने में हमारी क्राइम राज तीस ने साथ दीन के अंटर अंडर कावी जना इयखी है किमेरों क्रें है इससमें तो लोग सामिल दे तो अनूनों लोग कः लिए तो क्या-kया बार्दाथ में पुछ मिला या उससे क्या का लूट आ गया थैवरी का रही मुए पर आपको जो और पर पर नहीं हो रिंब की तो बीजल द करना में ट्रेस कर दिया है ये मामला और भी जो पिसले महिलाओं से साथ लूट बूट हुई पड़ी है उनकी क्या भी जानकारी आ रही है और अचलो रही है इस से मिलती जूति एक बार्दा तो और है उसके बारे में फुस्टाच की जाएगी हो सब्सक्ता है नाम इनका एक गोविंदा है ये दोन्नों जीवन नगर के रहने वाले हैं ये करीबन वहीं बीश सालनी साल के अरीबिन की इस है कुछ पढ़ाए लिखा है इनकी सर जो फिरोज है ये टेंथ पास है और गोविंदा है ये एट पास है तो पहले बीनों ने कांड कर रखा है ता लूट जो वोपर को हुए इस तो जीव